भारत ने न्यूजीलैंड को सेमीफाइनल में 70 रनों से हराकर फाइनल में जगह बना ली है। भारत World Cup 2023 के फाइनल में पहुंचने वाली पहली टीम बन गई है। अब साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के बीच दूसरा सेमीफाइनल होगा। देखना होगा कि फाइनल में दूसरी टीम कौन सी होगी जो भारत के साथ भिड़ेगी 19 नवंबर को। लेकिन यहां पर बड़ी न्यूज ये कि भारत ने न्यूजीलैंड को सेमीफाइनल में सत्तर रनों से हराकर वर्ल्ड कप के फाइनल में एंट्री कर ली है। इस मैच में mohammed shami बहुत ही बेहतरीन गेंदबाजी करते हुए नजर आए और दो गेंद में पूरे मैच का पासा ही पलट दिया। एक समय ऐसा था जब न्यूजीलैंड की गिरफ्त में ये मैच आ गया था और तमाम जो चेहरे थे, भारतीय दिल थे, वो मायूस होने लगे थे। एक सन्नाटा सा पसर गया था पूरे वानखेड़े स्टेडियम में। लेकिन वहां पर mohammed shami की एंट्री होती है और उन्होंने केन विलियमसन को तैंतीसवें ओवर की दूसरी बॉल पर सूर्य कुमार यादव के हाथों कैच कराया और वहां से पूरा मैच जो है वो पलट गया। उसके बाद उन्होंने अगली ही बॉल पर टॉम लेथम को भी चलता किया और ये दो वो गेंद थी, अगली ही गेंद पर नहीं कहेंगे क्योंकि एक गेंद के बाद उन्होंने दूसरा विकेट लिया, तो टॉम लेथम को उन्होंने आउट किया और इस तरह से ये दो विकेट गिरने के बाद न्यूजीलैंड की टीम पर एक प्रेशर आया। हालांकि डेरिल मिचेल की तारीफ करनी होगी, उन्होंने एक सौ चौंतीस रन की पारी खेली है और न्यूजीलैंड के लिए आखिर तक फाइट किया है। तीन सौ सत्ताईस रन न्यूजीलैंड ने बनाए हैं, दस उनके विकेट गिर गए थे। भारत ने तीन सौ सत्तानवे रन पहले बल्लेबाजी करते हुए बनाए थे, जिसमें विराट कोहली ने एक माइलस्टोन बनाया था पचास वनडे शतकों का। लेकिन इस मैच में बात करनी होगी पूरी तरह से शमी की गेंदबाजी की, जिन्होंने ये मैच पलटा, पंजा उन्होंने हासिल किया, कुल सात विकेट इस मैच में चटकाए हैं और mohammed shami जो है इस वर्ल्ड कप में एक्सेप्शनल नजर आए। एक समय ऐसा था जब उन्हें प्लेइंग इलेवन में भी जगह नहीं मिल रही थी, लेकिन mohammed shami यहां पर न्यूजीलैंड में मायूस होते जो भारतीय चेहरे थे, भारतीय फैंस के, भारतीय टीम के जो प्लेयर थे, क्योंकि हर जगह जब न्यूजीलैंड की तरफ से केन विलियमसन और डेरिल मिचेल जिस तरह से बल्लेबाजी कर रहे थे, एक सन्नाटा ज़रूर पसर गया था, एक मायूसी थी। लेकिन उसी बीच mohammed shami की एंट्री होती है, कप्तान ने भरोसा जताया और उस भरोसे पर mohammed shami खरा उतरे। इससे पहले हालांकि उनसे कैच छूटा था विलियमसन का और एकदम से सब हर कोई हैरान था कि ये कैच छूट गया है, अब मैच का रुख क्या होगा, कहीं मैच तो नहीं छूट गया हाथ से। लेकिन mohammed shami ने वापसी कराई, सात विकेट झटके हैं मैं आपको बता दूं, और बहुत ही शानदार गेंदबाजी mohammed shami की तरफ से। इवन जसप्रीत बुमराह ने भी बहुत अच्छी बल यहाँ पर गेंदबाजी की और विकेट हासिल किया उन्होंने ग्लेन फिलिप्स का। तो गेंदबाजी भारत की यहाँ पर इस टूर्नामेंट पे बहुत ही शानदार रही है। ये मुकाबला भारत ने सत्तर रन से जीता है, वर्ल्ड कप के फाइनल में प्रवेश कर लिया है। अदर अपडेट्स के लिए हम आपको हर एक वीडियो में अपडेट्स दे रहे हैं, लेकिन ये सबसे बड़ी न्यूज़, सबसे बड़ी खबर की mohammed shami की यहाँ पर गेंदबाजी दो गेंद में पलट दिया पूरा मैच और भारत ने फाइनल में जगह बना ली है। अदर स्पोर्ट्स अपडेट्स के लिए देखते रहिए एनडीटीवी।